आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, चलिए देख लेते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। In the given figure O is the centre of the circle and arc A B C subtends an angle of 130 degree at O, है ना। Now we know that AB extended to P, AB हमने P तक एक्सटेंड कर दिया है, तो हमसे पूछा जा रहा है ये वाला एंगल थीटा किसके बराबर होगा, है ना। तो देखिए क्वेश्चन थोड़ा सिंपल है, हम सबने पढ़ा हुआ है, बस हल्का सा फिगर को ट्विस्ट कर दिया गया है। ओके, तो मैं एक काम करता हूँ, थोड़ा सा हम लोग नीचे चलते हैं और इस फिगर को ध्यान से देख के एक प्रॉपर्टी समझने की कोशिश करते हैं। ओके ओके, तो देखिए सबसे पहले अगर ये हमारा एक सर्कल गिवन है, राइट, और इस सर्कल में देखिए ये हमारा सर्कल गिवन है और इस सर्कल में हमें एक सेंटर प्लॉट करना है। Suppose this is the centre, है ना। तो अब हमें सब लोगों को हम एक चीज़ पता है, वो क्या पता है कि ये चीज़ आपने पढ़ी भी होगी, यहाँ पे आपने देखिए पढ़ा होगा कि अगर ये एंगल टू थीटा होता है तो ये एंगल थीटा बन जाता है, है ना। ये प्रॉपर्टी हम सबने पढ़ी हुई है। कैसे लिखते हैं इस प्रॉपर्टी को? सिंपल ऐसे लिखा जाता है कि अगर एक कॉर्ड पी क्यू, है ना, P Q, chord P Q subtends 2 theta at center, then it subtends, subtends theta at the क्या, at the क्या, यहाँ पे circumference, circumference, है ना। इसका मतलब क्या हुआ करता था? इसका मतलब ये हुआ करता था कि अगर हमारी लाइन ऐसे भी बनी होती, इस तरीके से भी, है ना, अगर ऐसे भी बनी होती तो ये भी एंगल कितना आता, ये एंगल भी थीटा ही होता, राइट। ये कहीं पे भी कॉर्ड अगर जाए तो ये एंगल थीटा ही होता है, है ना। तो ये जो हमारी प्रॉपर्टी है, ठीक है, ये जो हमारी प्रॉपर्टी है इसको मैं इंपॉर्टेंट मार्क कर दे रहा हूँ, है ना। ओके, अच्छा अब एक चीज़ और देखते हैं, थोड़ा फोकस करके ध्यान से देखते हैं क्या चीज़ है वो। देखिए इसको सपोज हम हटा दें ओरिजिनल लाइंस को।
ओके, और अब देखिए P और Q जो है ना हमारा, P और Q कॉर्ड को मैं ऊपर शिफ्ट कर दे रहा हूँ ऐसे, this is P, this is Q, है ना। तो अब कैसे बनेगी फिगर, ये सर्कल पे सेंटर पे एक एरिया सबटेंड करेगा एक एंगल Q से सेंटर, है ना, और एक एंगल यहाँ, है ना। तो अब सर्कल यहाँ पे ये टू थीटा हो जाएगा और ये एंगल फिर थीटा आ जाएगा, सेम प्रॉपर्टी। तो अब नोटिस करिए यही सेम चीज़ यहाँ पे बनी हुई है, है ना, यही सेम चीज़ यहाँ बनी हुई है, जहाँ ए बी कॉर्ड हमारी 130 हमें उल्टा ये वाला एंगल दे दिया है बस, दैट इज देयर ट्रिक, है ना, हमें पीछे का एंगल दे दिया है। तो ये वाला एंगल क्या होगा, ये वाला एंगल होगा 360 डिग्री माइनस 130 डिग्री, है ना। तो हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, राइट। तो चलिए इस फिगर को साइड में रखते हुए, बिकॉज ये फिगर इंपॉर्टेंट है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, है ना। चलिए, angle subtended at centre by chord, कौन सी chord, A C, A C chord angle क्या सबटेंड कर रही है, 360 माइनस 130 डिग्री, किसके बराबर आएगा ये, ये आ जाएगा हमारा 230 डिग्री के बराबर, है ना, 330 360, यस 230 डिग्री के बराबर आ जाएगा। तो इसको मैं यहाँ क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं यहाँ लिख सकता हूँ 230 डिग्री। तो ऑटोमेटिकली ये कितना आ जाएगा, 230 डिवाइडेड बाय 2 आ जाएगा। देखिए 2 थीटा होता है तो थीटा होता है, है ना। Therefore angle ABC, therefore angle ABC is equal to 230 degree divided by 2। क्यों, ये है हमारा angle subtended, subtended by chord AC at circumference, यही तो हमारी प्रॉपर्टी है, है ना। तो ये किसके बराबर आ गया, ये आ गया हमारा 115 के बराबर, 115 डिग्री, है ना। तो हमें ये एंगल ABC मिल गया। Now we know that 115 degree. अब देखिए हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। नाउ 115 डिग्री प्लस थीटा, यही हमें आंसर में निकालना है, theta is equal to 180 degree.
है ना। It implies theta is equal to 65 degree and this 65 degree is our answer. तो यहाँ सर्कल की एक प्रॉपर्टी यूज हो रही है जो कि काफ़ी स्नीकिली इन लोगों ने थोड़ा सा तिरछा करके डाल दिया है ना, है सेम प्रॉपर्टी, बस फिगर थोड़ी तिरछी कर दी है, है ना। तो यहाँ पे मैंने वो फिगर बना रखी है। I hope you guys are able to understand कि क्वेश्चन सॉल्व कैसे हुआ। ओके, ये पी क्यू कॉर्ड है हमारी। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया क्वेश्चन सॉल्व हुआ, बहुत ईजी क्वेश्चन था। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।